जो किसान भाई पासुपालन या डेरी पादिन का काम करते हैं उनके लिए मसीन बहुत यूप्योगी है मैं आपका दोस्त पवन स्वागत करता हूँ एक और नए वीडियो के साथ आपके अपने चैनल पीके टेकनिकल फंडा पे चलिए दोस्तों मसीन के में कुछ जान करें देदू यह जो देख रहे हैं रोलल है यह रोलरर रिवर्स फ़ावर डोनों सइट गुमता है इस लिवर को हम जैसे आगे की तरब्पूश करेंगे तो यह रिवर्स हो जाता है और जब उसको हम अपनी तरफ पूश करेंगे तो ये फार्वर्ड मतरफ अंदर की साइट में खीचने लगता है ये रूलर जो है दोस्तों घास या जो हमारा चारा होता है उसको अंदर के तरफ चाफकटर में अंदर की तरफ ले जाने के लिए काम आता है इससे यह होता है कि हमें हाथ से धके लिने की ज़रूरत नहीं होती है यह अभी इंसाइट पे खीच रहा है यह होपर में हमें बस डालना है वहाँ पकड़के रोलर से आटोमेटिक खीच लेता है यह हमारा गेर बॉक्स है गेर बॉक्स जो होता है हमारे में सॉफ्ट से पुल चलते हैं और यहारी मेंपुली है मेंपुली हमारे मोटर से अटेच होती है बेल्ट के तरू वी बेल्ट से अटेच होती है जैसे कि आप देख पा रहें और यह हमारे दो कनेक्टिंग सॉफ्प है हैं जो गेर बॉक्स से हमारे रोलर को कपनेक्ट करते हैं यह हमारे रोलर को घुमाते हैं ताकि चारा है से हमारे कटिंग मौट तक मतलब जो हमें लाग तक पहुंच जह jestem तो अभी आप हिसमें चाहे पाई dil feu घास ओ या हारा चारा हो शुखा चारा हो किसी भी तरीके की खास को ये करने में सक्षा मैं ये दोस्तों खासकर जो डेरी फॉर्मिक करते हैं या पशु पालन का काम करते हैं जिनके पास में अधिक मात्रा में गाय बैल भैस हैं उनको चारे की काफी दिक्कत होती है या जो चारा होता है सैगा खिलाने से जो पशु हैं खाते नहीं है तो उसको हम इस मशिन में चौफि मिला के हम ऐसे ही खिला सकते हैं यह अभी परफेक्ट खिलाने लाइक कट चुका है यह पाइणियर घास और जगली घास का मिक्स कर रहे हैं इसमें यह पाइणियर घास इसमें चला रहे हैं युद्धों पाइणियर घास को रिशाल में अविलेबल नहीं होती है जिसमें हम पुरा इस्टोर करके रख दे और उसके बाद में फिर इसका खिलाते हैं भारा-चारा होता है यह हमारे दूद देने वाले जो पसे होता है इसलिए बहुत उप्योμη होता है इसे लिए इसके प्राइब प्रोड़क्शन अच्छा आता है प्रोड़क्शन अच्छा आता है प्रोड़क्शन अच्छा आता है प्रोड़क्शन अच्छा आता है अच्छा आता है अच्छा आता है प्रोड़क्शन अच्छा आता है तो बेटर होगा कि आप मिक्स में प्लाएं तो आपके जो चारे की दुनतता है वही बनी रहे की और खाफी साथ आपके जो चारे की कॉस्टिम है चारे की जो लागत है और उड़का होगा जो खरे की ऑ्रोड़क्या झारणा जो खर्म झाल झाल यह जो हम अभी काट रहे हैं यह हमारे वितों में जो बारिस में उगाती है जंगली खास हमारे रितों में जो मेडों पर या जो खाली जगा होती है वहांपे निकल आती है उसको हम कटिंग कर रहे हैं। जिससे के फिर जो हमारे पाशू है इसे भी बहुत आसाइनी से खा लेते हैं इसको मिक्स करने से यह होता है कि एक तो जो चारे का टेस्ट है वो बढ़ जाता है और क्वांटि भी हमारी बढ़ जाती है कम लाज़त में अच्छा चारा उपलग्द हो जाता है और इसी बाहने हमारे जो खेतों की मेड़ूं की है वो शफाई भी हो जाती है अन्यता हमें जो हमारे खेतों में जो घ्स गृत ज्यदा परधान करती है कही बार तो इसी के साथ सथ खेतों के सफाई के साथ वही घ्स हमारे पश्एओं के चारे के रूप में भी कामा जाती है कि आप हमारे चैनल पे नए हैं और अधितर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो रेट कलर का सब्सक्राइब बटन बटन बगता है उसे दबा के साइट में घंती जैसे दिखने बैल आइकन को लिए दबादे नोटिफिकेशन आपको मिलते मेरा आज की वीडियो यहीं सब माक्त करते हैं जैहें